हेलो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों का क्लास ट्वेल्थ से फाइनल एग्जाम 2024 में होने जा रहा है, तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि प्यारे साथियों एक फरवरी के दिन जो है ना आप लोगों का बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान का पेपर होने जा रहा है। तो अभी के इस वीडियो में ना बायोलॉजी का सब्जेक्टिव प्रश्न का उत्तर बताने वाला हूँ, क्योंकि पिछले वीडियो में ना ऑब्जेक्टिव का बता दिया था। यदि आप लोगों ने नहीं देखा तो चैनल पर जाकर जरूर देख लेना। अगर वहाँ भी नहीं देख पाएगा तो ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव दोनों का डायरेक्ट आंसर की ही Download करने के लिए जो है ना आगे मैं आपको सिखाने वाला हूँ। प्यारे बच्चों, उससे पहले देख लीजिए आप लोगों का जो है ना प्यारे बच्चों, यदि प्रथम पाली में एग्जाम पड़ता है तो विषय कोड एक सौ उन्नीस रहेगा, सेकंड में पड़ता है तो एक सौ साठ रहेगा। और अभी किस वीडियो में सेट एक हम लोग सोल्यूशन करेंगे प्यारे बच्चों, और आपको ध्यान में रखना है आपको कोई भी सेट मिले तो सेम टू सेम यही क्वेश्चन रहेगा, बस नंबर वगैरह जो ना चेंज रह सकता है, ठीक है। तो आपको पूरा का पूरा यही देख के जाना है, ठीक है। और इसी प्रकार से जो ना प्यारे बच्चों आपके एग्जाम में पेपर सेम टू सेम आएगा, तो पूरा का पूरा क्या करना है, एग्जाम में जाने से पहले ना रट लेना है, ठीक है। तो चलिए प्यारे बच्चों यहाँ पर देखिए सत्तर ऑब्जेक्टिव मिलेगा, जिसमें से पैंतीस बनाना है, बीस आपको शॉर्ट क्वेश्चन यानी दो मार्क्स वाला मिलेगा, उसमें से आपको दस बनाना है, और छह आपको जो है ना पाँच मार्क्स वाला क्वेश्चन मिलेगा, जिसमें से आपको तीन बनाना है। एग्जाम में टाइम की बात करें तो तीन घंटा पंद्रह मिनट का टाइम मिलेगा, टोटल जो है ना सत्तर नंबर का एग्जाम होगा। चलिए प्यारे बच्चों फटाफट से आगे बढ़ते हैं। ये देखिए ये आपका जो है ना ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, इसका उत्तर पहले ही मैंने बता दिया था। अभी के इस वीडियो ना डायरेक्ट हम लोग सब्जेक्टिव का उत्तर देखेंगे। तो चलिए प्यारे बच्चों फटाफट से जो है ना हम लोग सभी प्रश्नों का उत्तर देख लेते हैं प्यारे बच्चों, और पूरा आपको देख के जाना है, क्योंकि सेम टू सेम यही सारा क्वेश्चन जो है ना आपको देखने को मिलेगा। पूरा क्लास अगर कर लेते हो तो एक भी क्वेश्चन जो है ना आपके एग्जाम में नहीं छूटेगा और सारा का सारा यही से आएगा, ठीक है। तो थोड़ा लंबा क्लास हो सकता है प्यारे बच्चों, लेकिन पूरा आपको देख लेना। और Download कैसे करना है इसका पूरा ये भी मैं आपको ना सिखा दूंगा, ठीक है। और प्यारे बच्चों इसका इंग्लिश मीडियम में भी सिखाऊंगा अभी प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप देख सकते हो ओनली जो है ना हिंदी मीडियम में, लेकिन इंग्लिश मीडियम में भी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए प्यारे बच्चों फटाफट से एक प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न देखिए बोला जाए कि कायिका प्रबंधन से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो देखिए इसका जो बिल्कुल उत्तर होगा, उत्तर होगा कि जब एक नए पौधे का जन्म पीगे की जड़ या तना या पत्तियों के द्वारा जो ना होता है तो उसे जो ना कायिका जनन कहा जाता है। जैसे कि हो जाएगा आलू, शकरकंद और गुआल फिल्म, ठीक है। तो ये आपका पहला का उत्तर होगा। चलिए फटाफट से आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखिए दो नंबर प्रश्न है कि कायिका कलिका तथा पत्र कलिक की परिभाषा लिखे, ठीक है। तो प्यारे बच्चों चलिए फटाफट से यहाँ पर लिख लेते हैं। देखिए सबसे पहले ना यहाँ पर कलिका का परिभाषा लिखा गया, उत्तर हो जाएगा प्यारे बच्चों कि कुछ जीवों के कुछ जीवों में एक छोटी सी पलो यानी कि उभार जैसी रचना पाई जाती है जिसे कलिका कहा जाता है। उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों जैसे कि होगा हाइड्रा आपका हो जाएगा, ईस्ट हो जाएगा, ईटीसी हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखना है पत्र कलिका का जो है ना प्यारे बच्चों यहाँ पर लिखना है परिभाषा, तो उत्तर हो जाएगा क्या, उत्तर हो जाएगा कुछ पौधे की पत्तियों में जो है ना सूक्ष्म कली जैसी जो है ना प्यारे बच्चों रखनाएं पाई जाती है जिसे हम लोग कलिका पट्टिका कहते हैं, ठीक है ना, पत्र कलिका कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तीन बोला जा रहा है। क्वेश्चन नंबर तीन को देखिए बोला जा रहा है कि आ, समर्थ समर्थ लसी और विषम विषम चेल्सी चेल्सी का परिभाषा लिखे, ठीक है। तो चलिए बराबर से यहाँ पर देखते हैं प्यारे बच्चों, उत्तर आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा समथैली जब जब नर और मादा जनन अंग अंग जो है ना एक ही शरीर एक ही जीव में पाए जाते हैं तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, तो उसे हम लोग कहेंगे समर्थ लसी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए मेरो, ठीक है प्यारे बच्चों, मोरो उभयलिंग जांच विषम थैली, यानी कि ये आपको लिखना है विषम थैली का परिभाषा यहाँ पर आपको लिखना है प्यारे बच्चों। ये हो जाएगा क्या कि अब जा, जा और, ठीक है प्यारे बच्चों, अब जा और मादा जनन जो है ना अप अलग अलग जीव शरीर में पाए जाते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, तो उसे हम लोग कहेंगे विषम भेलसी, ठीक है। तो चलिए ये प्यारे बच्चों हो गया आपका तीन नंबर क्वेश्चन का उत्तर। फटाफट से आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, एकदम बीबीआई क्वेश्चन है, सारा गैस क्या हुआ सीधे बोर्ड एग्जाम में आपका आएगा, तो सारा का सारा आपको रट के जाना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों चार नंबर प्रश्न की साइन, ठीक है ना प्यारे बच्चों, साइन गेम यानी कि युग्म संलयन से आप क्या समझते हैं, तो बिल्कुल उत्तर का नर युग्म, नर युग्मक का केंद्रक और मादा युग्म का केंद्रक संलयन को युग्म संलग्न कहा जाता है। तो ये आपका चार नंबर का उत्तर हो गया। फटाफट से आगे बढ़ते हैं यहाँ पर पांच नंबर क्वेश्चन की अभी प्यारे बच्चों अनिषेक जनन यानी कि पाइथोनोल पाइथोनोलेसिस किसे कहा जाता है, तो इसका उत्तर होगा प्यारे बच्चों कि बिना निषेचन या एक युग्म का जो है ना सलवन के सलवन के बिना ही पादा पुष्प नए जीव को उत्पत्ति कर जो है ना उत्पत्ति प्यारे बच्चों चकारते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं अभी आ, से प्यारे बच्चों अनिषेक जो है ना जनन कहते हैं, ठीक है। तो ये जनन ही ना, यहाँ पर जनन होगा, जनन कहा जाता है। चलिए फटाफट से आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, फास्ट में करा रहे हैं इसलिए थोड़ा बहुत जो है ना मिस्टेक हो जाएगा, तो आप ध्यान में रखना, ठीक है, क्योंकि आपको सिर्फ देख के जाना है। चलिए फटाफट से यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर छह की कायिका जनन से आप क्या समझते हो, उत्तर होगा जब एक नए पौधे का जन्म पौधे के जड़ तथा तना पत्ती से होता है तो कायिका जनन कहा जाता है, जैसे आलू, अदरक, हल्दी, तना, ये सारा का सारा आपका कम होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों सात नंबर प्रश्न की मुकुलन जनन किसे कहा जाता है या इष्ट में मुकुलन जनन का संक्षिप्त व्याख्या करें, ठीक है। चलिए बराबर से इसका उत्तर देखते हैं। उत्तर हो जाएगा कि कुछ जीव जैसे हाइड्रा, बिष्ट एवं बिष्ट के, के शरीर में एक उभार जो है ना निकलता है जिसे हम लोग कली कहा जाता है, ठीक है। यह करती माट, मातृ शरीर भोजन ग्रहण कर वृद्धि कर एक नए स्वतंत्र जीव को जन्म देता है। इस संपूर्ण का जो है ना प्रक्रिया को मुकुलन कहा जाता है। तो ये आपका उत्तर होगा। चलिए बराबर से यहाँ पर प्यारे बच्चों हम लोग देख लेते हैं आठ नंबर प्रश्न है। उत्तर प्रश्न होगा कि अलैंगिक जनन से आप क्या समझते हैं, या फिर इसी में प्रश्न होगा जीवों में अलैंगिक जनन के बारे में संक्षिप्त टिप्पणी लिखे, ठीक है। तो ये आपका दो क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, दोनों का एक ही उत्तर होगा। उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर होगा वैसी जनन जिसमें अर्थात नर या मादा दोनों जो है ना भाग नहीं लेते हैं उसे हम लोग अलैंगिक जनन कहते हैं। अलैंगिक जनन द्वारा उत्पन्न संतान पैतृक लक्षण के अनुवांशिकी एवं जो है ना आकारिकी से बिल्कुल समान होते हैं, जिन्हें हम लोग क्या जिन्हें जो है ना क्लोन भी कहा जाता है। तो चलिए बराबर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर जो है ना नौ नंबर है। प्रश्न होगा कि उत्तर जो है ना उत्तक संबंध संबंधन की परिभाषा दे या सूक्ष्म प्रबंधन क्या है, इस विधि द्वारा पादप के उत्पादन के मुख्य लाभ को क्या कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन है प्यारे बच्चों नौ नंबर, इसका उत्तर जो प्रॉपर होगा यहाँ पर देख लीजिए, बिल्कुल आसान भाषा में प्यारे बच्चों देख के जाइए और कुछ कुछ अगर याद आता है तो एकदम लिख देना आपको, ठीक है। चलिए देखिए होगा किसी पौधे के पादप कोशिका या उत्तक को उत्तक को अलग कर जो है ना उन प्यारे बच्चों।
उनका पालन घोर में डालकर जो है ना कलवर कराने की क्रिया को हम लोग उत्तक संबंधन कहा जाता है। एक पौधे में एक ही समय में एक से अधिक पादप तैयार करने किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर दस है, प्यारे बच्चों दस नंबर है, क्लोन क्या है, इसकी क्या एक इसकी एक लाभ या हानि को जताए, ठीक है। तो उत्तर होगा कि अलैंगिक जनन द्वारा उत्पन्न संतान जो है ना आकारिकी एवं अनुवांशिकी रूप से पैतृक लक्षण के बिल्कुल जो है ना समान होती है, जिन्हें हम लोग क्लोन कहते हैं। ये बहुत छोटे होते हैं और इसका जीवन जो है ना आ, कितना तक कम होता है। तो ये आपका हो गया प्यारे बच्चों दस नंबर क्वेश्चन का प्रॉपर उत्तर। चलिए प्यारे बच्चों फटाफट से जो ना हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न का उत्तर। प्रश्न की परागकण की संरचना का संक्षिप्त वर्णन करें तो फटाफट से उत्तर देख लीजिए क्या होगा। परागकण गोलाकार जो है ना तीस से पैंतीस माइक्रो क्रोमोमीटर की व्यास की दोहरी दीवार से घिरी संरचना मोटी होती है। बाहरी भित्ति जो है ना बाद चोर एस्पोलो पोलेनिन की बनी होती है, जबकि आंतरिक भित्ति जो है ना ये, ये हो जाएगा प्यारे बच्चों योड पैक्ट पैक्टिन एवं जो है ना सेल्यूलोज की बनी होती है। तो ये आपका होगा प्यारे बच्चों ग्यारह नंबर का उत्तर। फटाफट से आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए बारह नंबर प्रश्न की जो है ना पर्णकोश की घटक कोशिकाओं का नाम लिखे। तो उत्तर होगा प्यारे बच्चों कि जो है ना अंडकोश की घटक कोशिकाओं का नाम जो है ना निम्नलिखित है। पहला लिख देना है एंटीपोडलस, यानी कि ये आपका जो है ना प्रतिव्यासांत होगा, ये एन होगा, ठीक है। और यहाँ पर प्यारे बच्चों इसका जो है ना प्यारे बच्चों नोट कर लेना, दूसरा में लिखना है, दूसरा है क्या, चलो हाँ दू, दूसरा नहीं है, इसी में होगा प्यारे बच्चों सेंट्रल सेल, हाँ दूसरा है, ये दूसरा है लिख लेना है, ठीक है, ये दूसरा आप कर लेना है, ये हो जाएगा प्यारे बच्चों दूसरा, यानी कि सेंट्रल सेल हो जाएगा, यानी कि केंद्र केंद्रकीय कोशिका। और यहाँ पर तीसरा में लिखना सहायक कोशिका, और उसके बाद लिखना है आपको चौथा में कि अंडा अंडा को कोशिका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए तेरह नंबर प्रश्न प्रश्न की सजात पुष्पी जो है ना सजात पुष्पी करा जो है ना परागकण किसे कहा जाता है, तो इसका उत्तर होगा कि किसी पुष्प का परागकण उसी पौधे के किसी दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र तक पहुंचाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, सजात पुष्पी परागकण कहते हैं। तो चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए चौदह नंबर प्रश्न प्रश्न की पूर्वता से आप क्या समझते हैं, इसके लाभ बताएं, ठीक है। तो बिल्कुल प्यारे बच्चों यहाँ पर फटाफट से उत्तर देखेंगे। जैसे उभयलिंगी पुष्प जिसमें जो है ना जिनमें सबसे पहले जो है ना पुंकेसर परागकण जो है ना परिपक्व होते हैं उसे हम लोग क्या करते हैं पपुरता पपुरता कहा जाता है। इससे जो है ना लाभ बीज संकरा एवं जो है ना पौधे स्वास्थ्य होते स्वस्थ होते हैं, जैसे भिंडी जो है ना उदाहल या फिर धतूर, ये सारा आपका होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, श्री पर श्री पर्वता से क्या समझते हैं, तो उत्तर होगा प्यारे बच्चों कि वैसे उभयलिंगी पुष्प जिनमें जो ना सबसे पहले श्री कैंसर यानी कि परिपक्व होते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं श्री पुरता श्री पूर्वता कहा जाता है। जैसे कि आपका चंपा हो जाएगा, चमेली हो जाएगा, महाचंपा, रात रानी, ये सारा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सोलह नंबर क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, प्रश्न की वास्तविक फल या फिर जो ना सत्य फल की परिभाषा दे, एक उदाहरण के साथ लिखना है। तो उत्तर होगा कि जब किसी फल का जो ना विकास केवल अंडाशय से होता है उसे हम लोग वास्तविक फल कहते हैं, जैसे आम सनबर, ये आपका होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है प्यारे बच्चों सत्रह नंबर की, आभासी फल कूट या जो है ना प्यारे बच्चों मिथ्या फल की परिभाषा दे, उदाहरण के साथ लिखना है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए प्रॉपर जो उत्तर होगा ना प्यारे बच्चों उत्तर हो जाएगा कि जद किस जद किसी फल का जो ना विकास अंडाशय के साथ या अन्य पुष्पी भाग थैलेमस यानी कि पुष्पान पुष्प पुष्पासन इत्यादि के द्वारा होता है तो आभासी जो है ना फल कहलाता है। जैसे सेब होगा उसके बाद होगा नारा पाटो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, बहुभ्रूणता किसे कहा जाता है, इसका एक उदाहरण लिखना है। तो उत्तर होगा जन किसी बेड़ में एक जो है ना एक से अधिक भ्रूण पाया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, बहुभूषणता कहते हैं। जैसे आपका संतरा हो जाएगा, जामुन होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस है प्यारे बच्चों, असंग असंगजनन किसे कहा जाता है, तो इसका उदाहरण लिखना है, ठीक है। तो बिल्कुल होगा चीना निषेचन के बीज पैदा होने की क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, असंगनन असंग जनन कहा जाता है। जैसे कि ये आपका सिट्रस यानी और उसके बाद हो जाएगा एसेट्रिया, ठीक है। तो ये सारा होगा। चलिए यहाँ पर ना फटाफट से बीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। जो है ना अनि अनि से अनि प्यारे बच्चों देख लीजिएगा, अनिषेक जनित फल से जो है ना आप क्या समझते हैं, यहाँ पर आप होगा, आप क्या समझते हैं, उत्तर होगा बिना निषेचन फल पैदा होने की क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, अनिषेक अनिषे प्यारे बच्चों देख लीजिएगा अनि अनिषेक वनित फल कहा जाता है, जैसे कि केला, पपीता, ये सारा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि मोनो मोनोकार्पिक फल का जो है ना आपको उदाहरण के साथ में लिखना है, तो होगा क्या, वैसे पौधे जो जो है ना अपने जीवन काल में सिर्फ एक बाल पुष्प धारण कर फल देते हैं और उसे हम लोग क्या कहते हैं, मोनोकार्पिक फल कहा जाता है, जैसे कि बांस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस प्यारे बच्चों, बाईस नंबर की जल परागकण के बारे में जो ना उदाहरण के साथ लिखना है, तो होगा बल द्वारा परागकण की क्रिया की जल परागकण कहा जाता है। ये बैली बैलिस नेरिया, ये और उसके बाद ये उदाहरण में लिखा जाएगा प्यारे बच्चों, हाई जेडुला, उसके बाद इत्यादि बल परागकण की क्रिया की होती है। तो ये सर आपका उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, देखिए प्यारे बच्चों यहाँ पर ना तेईस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भ्रूण कोश की नामांकित चित्र लिखना है, ठीक है। भ्रूण कोश का बोला गया है, तो देखिए प्यारे बच्चों ये डायग्राम है, मैं आपको छोटा करके ना डायग्राम दिखा देता हूँ प्यारे बच्चों। ये आपका डायग्राम यहाँ पर से आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहे ना तो ले लीजिए, इसको ना डायरेक्ट डाउनलोड करने के लिए सिखाऊंगा प्यारे बच्चों, ठीक है। तो ये आपका हो गया, तो ये आप इसको लिख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चौबीस आपसे बोला जा रहा है, प्रश्न देखिए क्या बोला जा रहा है, प्रश्न है कि लघु जीवाणु जनन से आप क्या समझते हैं, तो उत्तर होगा कि प्यारे बच्चों फली बीजाणु निर्माण की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, लघु बीजांग जनन कहते हैं। तो ये आपका होगा उत्तर। चलिए यहाँ पर पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि लघु बीजाणु धानी किसे कहा जाता है, तो बिल्कुल परागकोश के चारों कोनों पर बार जो ना गोलाकार रचनाएं दिखाई देती है, जिसे हम लोग लघु बीजाणु धानी कहते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर देखिए प्यारे बच्चों छत्तीस छब्बीस नंबर है, लघु बीजाणु उत्तक किसे कहा जाता है, तो चलो लघु बीजाणु धानु में कोशिकाओं के समूह को जो है ना लघु प्यारे बच्चों लघु बोजाणु जनन उत्तक कहा जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सत्ताईस बोला जा रहा है कि लघु बीजाणु जो है ना चतुर षष्टक क्या है, तो बिल्कुल यहाँ पर होगा लघु प्यारे बच्चों देख लीजिएगा लघु गिजा लघु गिजा प्यारे बच्चों गिजामु जनन द्वारा बने लघु बीजाणु आपस में जो है ना चप चपके होते हैं, जिसे हम लोग लघु बीजाणु जो ना चटुकक चटुटक कहा जाता है। तो ये आपका प्यारे बच्चों उत्तर हो जाएगा सत्ताईस। बढ़ते प्यारे बच्चों यहाँ पर देखिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि स्वयुग्मन किसे कहा जाता है? तो उत्तर होगा किसी पुष्प का परागकण उन्हीं पुष्प के वर्तिका वर्तिकाप तक पहुंचाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? स्वयुग्मन कहा जाता है। तो ये हो गया क्वेश्चन प्यारे बच्चों। चलिए अट्ठाईस उनतीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। ये है कि अनुमनिला पुष्प परागकण से आप क्या समझते हैं? तो उत्तर होगा कि जो पुष्प कभी खिलते नहीं है और कली अवस्था में ही रह जाते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं? अनु अनुनामिलया पुष्प पराग जो परागकण कहा जाता है। तो ये आपका हो गया प्यारे बच्चों। चलिए यहाँ पर ना तीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। गुरुया जानू जनन क्या है? ठीक है, गुरुरिया जानू गुरुया जानू जनन क्या है? तो उत्तर हो जाएगा कि गुब्बाज प्यारे बच्चों देख लीजिएगा गुब्बी बानु निर्माण की प्रक्रिया को जो ना गुरु बीजाणु जनन कहा जाता है। तो ये आपका होगा प्यारे बच्चों, छोटा छोटा है, इसी प्रकार से लिखना है प्यारे बच्चों, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए इकतीस नंबर क्वेश्चन है, कॉपस सैल्यूट सैल्यूटप सैल्यूटपस का क्या कार्य है? तो बिल्कुल यहाँ पर लिखना है कॉपस सैल्यूटो सैल्यूटपस का जो ना मुख्य कार्य होता है ना मादा जनन हार्मोन प्रोटो प्यारे बच्चों प्रोजेस्टेरोन का निर्माण करता है। ये आपका हो जाएगा प्यारे बच्चों प्रोजेस्टेरोन गर्भाशय की आंतरिक दीवार को मोटा बनाता है। तो चलिए बराबर से आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर बत्तीस नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। प्रश्न है कि दुर्ग स्राव क्या है? तो बिल्कुल यहाँ पर होगा बच्चे के जन्म के बाद मादा के स्थान स्थानकियों में दुर्ग का स्राव होना दुर्ग स्राव कहा जाता है। पहले गाढ़ा पीला दूध को जो है ना खीस या फिर कोलोस्ट्रम कहा जाता है। तो ये आपका प्यार बच्चों हो गया उत्तर। चलिए यहाँ पर ना तैंतीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। अंत अंटरोपण जो है ना अंटरोपण किसे कहा जाता है या क्रिया जो है ना क्रिया का कार्य प्रारंभ कहाँ से होती है? तो चलिए बराबर से यहाँ पर देखते हैं प्यारे बच्चों, उत्तर होगा कि बलास स्ट्रा का जो ना गर्भाशय कई अंतःस्तर जो है ना अंतःस्तर में स्थापित होने वाले क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? अंतरा अंटरारोपण कार्य कहा जाता है। यह क्रिया जो है ना बलास्ट एस्टुला गर्भाशय में जो है ना उत्तरदा को जो है ना प्रारंभ करता है। तो चलिए बराबर से आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, अगली क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ देखिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन क्या आपसे बोला जा रहा है तैंतीस नंबर है कि बीड़ संच बीड़ संचन किसे कहा जाता है? तो बिल्कुल देखिए मैथुन क्रिया के दौरान पुरुष के जो ना सिरान द्वारा मादा में योनि जो है ना भाग में जो बीड़ छोड़ते छोड़ने की जो है ना क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? बीड़ सेचन कहा जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपसे बोला जा रहा है। प्रश्न क्या है प्यारे बच्चों? प्रश्न है कि परसा, ठीक है, परसा यानी कि पाल्ट्यूरिशन क्या है? तो परसा को जो है ना प्रेरित करने वाले हार्मोन कौन कौन है? तो बिल्कुल यहाँ पर प्यारे बच्चों देखिए उत्तर क्या होगा? उत्तर होगा कि पूर्ण गर्भकाल होने पर एक माता के द्वारा शिशु को जन्म देने की क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? प्रसव कहा जाता है। प्रसाक जो है ना प्रसाक को प्रेरित करने वाले तीन हार्मोन है। पहला क्या होगा? तो पहला यहाँ पर देख लीजिए, पहला आपका ये होगा, दूसरा आपका हो जाएगा ये, और तीसरा प्यारे बच्चों तीसरा ये। तो ये सारा का सारा याद कर लेना। या नहीं प्यारे बच्चों आपको ना एक बार देख के जाना है, क्योंकि अभी आप लोग देख के जाओगे ना तो वहाँ पर आपको सारा का सारा क्वेश्चन याद आ जाएगा और आप लोग आराम से लिख दोगे, ठीक है। और सारा का सारा यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। चलिए क्वेश्चन पैंतीस नंबर है, पुरुष की सहायक नलिकाओं एवं जो ना पत्थियों के प्रमुख कार्य लिखे। चलिए फटाफट से इसका उत्तर देख लेते हैं। उत्तर होगा ये मूत्र मार्ग के जो है ना पार्श्वों में स्थित होती है। इन ग्रंथियों में से मैथुन से पूर्व एक जो है ना क्षारीय चिपकने द्रव का स्रवण होता है। यह मूत्र मार्ग की अम्लीयता को जो है ना समाप्त करके इसे जो है ना चिकना बनाकर मैथुन से सहायता करता है। चलिए फटाफट यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर जो है बच्चों छत्तीस नंबर पर है, शुक्राणु जनन की प्रक्रिया निबमन में शामिल हार्मोनों को नाम लिखे, ठीक है। चलिए यहाँ पर फटाफट से सभी का नाम लिख लेना प्यारे बच्चों, देख लीजिए पहला का नाम ये है, दूसरा, तीसरा, ये सारा का सारा ना फटाफट से एक बार देख लो। चलो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, सैंतीस नंबर प्रश्न है कि अंडाशय और वृषण के दो जो है ना मुख्य कार्य को लिखे। तो यहाँ पर लिख दिया गया है वृषण में जनन कोशिका, कोशिका से ना शुक्र जनन होगा, ठीक है। उसके बाद द्वारा शुक्राणुओं का जो है ना निर्माण होता है। तो चलिए यहाँ पर देखिए दूसरा पॉइंट में भी लिख देना है वृषण की जो है ना प्यारे बच्चों यहाँ से यहाँ तक देख लेना है प्यारे बच्चों, ये मैं उतना नहीं पढ़ूंगा, टाइम बहुत कम है इसलिए फटाफट से मैं आपको दिखाते चलता हूँ, ठीक है। चलिए ये सारा का सारा जो है ना प्यारे बच्चों आप उतना ही लिख दोगे ना, ऊपर तक ही लिख दोगे तो चलेगा, इसे नहीं भी लिखोगे तो चलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए अड़तीस नंबर प्रश्न आपसे बोला जा रहा है एमटीपी यानी कि चिकित प्यारे बच्चों चिकित कल्पी जो ना सग भरता समापन क्या है। तो बिल्कुल यहाँ पर देखिए गर्भाशय गर्भावस्था पूर्व होने से पहले अपने इच्छा या जानबूझकर गर्भ को समापन करने की क्रिया को एम आई पी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर जो है प्यारे बच्चों उनचालीस नंबर प्रश्न बोला जा रहा है, प्रश्न है कि एस एस टी डी यानी कि यौन संचारित रोग से आप क्या समझते हैं। तो देखिए प्यारे बच्चों बिल्कुल मैं इसका उत्तर जो है ना बता दूं आपको, इसका उत्तर होगा कि लैंगिक क्रियाओं द्वारा एक रोगग्रस्त व्यक्ति से किसी दूसरे जो है ना स्वस्थ व्यक्ति से संचारित होने वाला जो है ना होने वाला रोग जो है ना एसटीडी रोग कहलाता है। जैसे एड्स हो गया, उसके बाद प्यारे बच्चों यहाँ पर देख सकते हो सारा का सारा उदाहरण जो है ना दिया गया। चलिए बराबर से आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चालीस को देखिए प्यारे बच्चों, बंदयाता से आप क्या समझते हो। तो उत्तर होगा किसी दंपति को जो है ना पराग या अंगों को जो है ना कुप्रभावों के कारण संतान की प्राप्ति नहीं होती है तो उस रोग को जो है ना बंधयाता कहा जाता है। बंधयाता को शिकार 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 थी या पुरुष दोनों ही हो सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखिए, परख नली शिशु किसे कहा जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, तो देखिए प्यारे बच्चों इसका उत्तर हो जाएगा कि उत्तर होगा प्रयोगशाला में दाता या पति का अंडाणु और दाता या पति पति का शुक्राणु को पाचे निषेचन कराकर मादा मादा के जो ना अंडवाहिनी या गर्भाशय जो ना गर्भाशय के स्थानांतरित कराया जाता है। इससे उत्पन्न संतान को जो ना किसमें रखा जाता है, तो परख नली में शिशु को रखा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बयालीस प्यारे बच्चों है, प्रश्न की रजोदर्शन यानी कि मेनाकी चक्र क्या है। तो बिल्कुल देखिए मनुष्य की मादा में पहली बार जो ना तेरह से ग्यारह से बारह वर्ष की उम्र में पहली बार मानसिक चक्र का होना जो ना रजोधर्म कहलाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर जो ना तैंतालीस नंबर प्रश्न की आवर्त चक्र क्या है प्यारे बच्चों। तो बिल्कुल यह हो जाएगा कि मनुष्य की मादा एक निश्चित समय अंतराल पर यौन मार्ग के राष्ट्रीय जो ना रष्टग्रह होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो आवर्त कराता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर जो ना प्यारे बच्चों चौवालीस नंबर है रजोन, प्यारे बच्चों देख लीजिएगा।
रजोनावृत्ति क्या है? तो बिल्कुल देखिए मनुष्य की मादा पैंतालीस से पचास की उम्र में पार मानसिक चक्र होना बंद हो जाता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं? रजोनावृत्ति कहते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन देखिए प्यारे बच्चों पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि प्रथम स्तन्य खीस या जो ना फोलोस्ट्रम क्या है? तो बिल्कुल देखिए बच्चे के जन्म के बाद जो ना मादा मादा के स्तन प्यारे बच्चों प्रधिनियों से स्रावित गले गले पीड़े दूध को जो ना क्लोरोस्ट्रम जो ना गढ़ा जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों छियालीस नंबर प्रश्न प्रश्न है कि बला एस्टुला यानी कि कौलक पुत्ती क्या है? तो बिल्कुल देखिए प्यारे बच्चों जायगोट क्यूलिवेज करते हुए जो है ना तेरह सोलह से बत्तीस कोशिकाओं का समूह बना बना लेता है, तो यह जो ना अपत मोतुला कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन जो है ना सैंतालीस नंबर प्रश्न बोला जा रहा है कि मोतला यानी कि तुतक हिला क्या है? तो बिल्कुल देखिए जायगोट क्यूलिवेज करते हुए आठ से सोलह कोशिकाओं का समूह बना लेता है, उसे हम लोग मोलका कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अड़तालीस बोला जा रहा है कि क्लीवेज यानी कि विदलन क्या है? तो बिल्कुल देखिए जायगोट समसूत्री कोशिका विभाजन करता है तो हम इसे क्या कहते हैं? क्लीवेज कहते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए उनचास नंबर प्रश्न है कि अपरा यानी कि फलेमेंटा क्या है? तो बिल्कुल देखिए गर्भ में पल रहा भ्रूण और माता पिता माता का शरीर संरचनात्मक एवं क्रियात्मक रूप से जो ना जिस उत्तक से कुछ होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? पले स्टेंडा कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर पचास नंबर क्वेश्चन को देखिए, पले स्टेंडा क्या है? ठीक है, पले सेंटा, ठीक है ना तो देखिए उत्तर होगा कि पले पले से पले से परेशनटा भ्रूण को जो ना भोजन, ऑक्सीजन और जीवन उपयोगी पदार्थों को प्रदान करता है तथा जो ना भू, भू यहाँ पर क्या है बच्चों धूप धूप में होगा, धूप में बने उलाजी पदार्थ को मुक्त करने में मदद करता है। चलिए यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर जो है ना आपसे क्या बोला जा रहा है, इक्यावन नंबर प्रश्न कि गर्भाशय बीड़ सेचन यानी कि आई आई यू आई क्या है? तो बिल्कुल देखिए शुक्राणुओं में मावा के गर्भाशय में मावा के गर्भाशय में स्थानांतरण को गर्भा गर्भाशय बीड़ रोचन कहा जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बावन नंबर प्रश्न यहाँ पर देखिए बोला जा रहा है प्रश्न की कोशिका शुक्राणु प्यारे बच्चों कोशिका शुक्राणु निषेचन यानी कि आई सी आई सी एस आई क्या है? तो बिल्कुल देखिए शुक्राणुओं को सीधे अंडाणु कोशिका में प्रवेश कराने की क्रिया को हम लोग आई सी एस आई कहते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। तो चलिए प्यारे बच्चों यहाँ पर जल्दी से ना इक्यावन नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। गैमिट इंट्रा यानी कि गैमिट इंट्रा फेलोपियन ट्रांसफर यानी कि सी I F T क्या है? तो बिल्कुल देखिए उत्तर हो जाएगा कि युग्मो यानी कि अंडाणु शुक्राणु को मादा के अंडवाहिनी के स्थानांतरण को जो है ना सी I F T कहा जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बावन बोला जा रहा है प्रश्न कि इंट्रा इंट्रा अल्टरनेट ट्रांसफर यानी कि आई आई यू प्यारे बच्चों आई यू टी क्या है? तो बिल्कुल देखिए वाई वाइगोट से बने 16 से 32 कोशिकाओं के समूह को जो है ना ब्लास्टोस्टुला को मादा के गर्भाशय में स्थानांतरण करना आई यू टी कहलाता है। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में जो ना तिरपन नंबर है कि जायगोट इंट्रा फैलोपियन यानी कि जेड I F T क्या है? तो देखिए इसका उत्तर होगा कि वाइगोट से बने आठ से सोलह कोशिकाओं के समूह को जो है ना मोकला मोकला को मादा के अंडवाहिनी नली से स्थानांतरण करना J I Z I F T कहलाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन, देखिए बोला जा रहा है कि पार्टनर निषेचन यानी कि ये आपका वी एफ क्या है? तो देखिए किसी परखनली में अंडाणु शुक्राणु से बाहर निषे, निषेचन कराना पार्टनर निषेचन कहलाता है। आगे बढ़ते प्यारे बच्चों यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पचपन बोला देखिए स्थानपन आवर्तन क्या है? तो बिल्कुल देखिए उत्तर होगा प्यारे बच्चों, क्या उत्तर हो जाएगा आपका कि किसी मादा में प्रसव प्रसव के बाद शिशु को भरपूर स्थानपन कराने कराते रहने से आवर्त चक्र लंबे समय बाद जो है ना होता है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं स्थापन स्थानपन आवर्त अनावर्तन कहते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर प्यारे बच्चों जो है ना छप्पन नंबर बोला जा रहा है कि एम्ब्रियो, ठीक है प्यारे बच्चों देख लीजिएगा क्या लिखा गया है, एम्ब्रियो मेटी डी एस डी एस ठीक है। तो देखिए इसका उत्तर जो है बच्चों गर्भ में पल रहे बच्चे को जो है ना एग्रियोटिक ब्लूड को निकालकर उसका जो है ना आइडियोग्राफ तैयार कर लिंग गुणसूत्रों का जो है ना प्रकृति का पता लगाना जो है ना ये आपका कहलाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते प्यारे बच्चों फटाफट से सिर्फ आपको क्वेश्चन एक एक बार देख लेना, ठीक है, बराबर से सारे प्रश्नों को देख लीजिए क्योंकि सारा का सारा यही क्वेश्चन जो है ना आपके एग्जाम में आएगा। तो प्यारे बच्चों हॉल में एग्जाम हॉल में जाने से पहले सारा देख लो। चलो यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर संतावन है कि बंध्याकरण से आप क्या समझते हैं? तो उत्तर हो जाएगा कि शल्य चिकित्सा यानी कि सर्जरी द्वारा मादा के अंडवाहिनी नली और नर नर का जो ना शुक्रवाहिनी नली अलग अलग प्यारे बच्चों काटपा, ठीक है ना, काटपा बांध दिया जाता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं बंध्याकरण कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन देखिए प्यारे बच्चों यहाँ पर ना अंठावन नंबर प्रश्न बोला जा रहा है कि मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए जो ना मटर के पौधों का चयन क्यों किया था? तो बिल्कुल यहाँ पर देख लीजिए प्यारे बच्चों उत्तर क्या होगा, उत्तर होगा कि मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मटर के पौधों का चयन निम्नांकित लक्षणों को देखते हुए क्या था। पहला होगा कि मटर जो है ना मटर पौधों एक वर्षीय होता है, और दूसरा पॉइंट होगा कि इसकी कई जो है ना प्रजातियां जो है ना उपजातियां भी होती है। उसके बाद तीसरा पॉइंट में लिख देना है, तीसरा पॉइंट है बच्चों एक ही समय में अनेक संतान बीज उत्पत्ति होता है। साथ में चौथा होगा मटर पौधा का जो ना उभयलिंगी होता है। चलिए पर यहाँ पर ना उनसठ नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। उनसठ नंबर है कि मेंडल के सफलता के क्या कारण थे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए उत्तर होगा कि मेंडल के सफलता के निम्नांकित कारण थे, तो आपको पॉइंट वाइज लिखना है प्यारे बच्चों, तो ताकि ज्यादा नंबर मिलेगा। तो पहला पॉइंट में लिखना है मेंडल एक समय में केवल एक ही लक्षण के प्रयोग किया था। दूसरा पॉइंट में लिखना है मेंडल किसी लक्षण को कई पीढ़ियों तक प्रयोग किया। उसके बाद तीसरा लिखना कि मेंडल का जो ना अनुवांशिकता का नियम जो ना गणितीय नियम पर आधारित था। चलिए आगे बढ़ते प्यारे बच्चों यहाँ पर सात नंबर प्रश्न को देखते हैं। सात नंबर की विपरेशन से आप क्या समझते हैं, ठीक है ना। तो देखिए उत्तर होगा आ, किसी उभयलिंगी पुष्प के पुंकेसर को हटा देने की क्रिया को हम लोग जो है विपरेशन कहते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर जो है ना इकसठ नंबर प्रश्न की प्रभाविता के नियम से आप क्या समझते हैं? तो उत्तर प्यारे बच्चों हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पर देखना उत्तर होगा कि मेंडल ने एक संकरण के पीढ़ी के पीढ़ी के आधार पर जो है ना बताया कि प्रभावी लक्षण के जीन अप्रभावी लक्षण के जीन को दबा देता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं प्रभाविता का नियम करा कहते हैं। तो ये आपका प्रॉपर प्यारे बच्चों जो है ना उत्तर हो गया। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों जल्दी से हम तो चलिए प्यारे बच्चों फटाफट से ना अब हम यहाँ से देखते हैं प्यारे बच्चों, वहाँ तक लगभग एक क्वेश्चन मैंने बताया, उससे बहुत सारा क्वेश्चन आएगा और भी बहुत सारा प्यारे बच्चों। अभी हम क्वेश्चन कुछ जो है ना पाँच से दस मिनट और कराएंगे इसमें, और जो नहीं करवा पाएंगे ना प्यारे बच्चों डायरेक्ट हम कहाँ से आपको देखना है प्यारे बच्चों वो बता देंगे, ठीक है। चलिए फटाफट से यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एक बोला जा रहा है कि विपरेशन से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो ये उत्तर होगा किसी उभयलिंगी पुष्प के पुंकेसर को हटा देने की क्रिया को विपरेशन कहते हैं। अगली क्वेश्चन यहाँ पर दो नंबर है कि पॉली प्यारे बच्चों पॉलीप्लाइडी यानी कि बहुगुणता क्या है। तो बिल्कुल यहाँ पर देखिए उत्तर होगा कि जब बीजों के जब जीवों के द्विगुण गुणित क्रोमोसोम में क्रोमोसोम की संख्या घट जाती है तो या बढ़ जाती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, पॉलीप्लाइडी कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर देखिए तीन नंबर बोला जा रहा है कि द्वि अर्धसूत्रों यानी कि टेट प्यारे बच्चों टेट्रासोमी या फिर दुई न्यू सूत्री यानी कि नल सोमी क्या है। तो बिल्कुल देखिए जब जीवों के द्विगुण द्विगुणित क्रोमोसोम में एक अतिरिक्त गुणसूत्र जोड़ा जाता है या एक बोरा गुणसूत्र की कमी हो जाती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, टेट्रासोमो या फिर नलसोमी कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों चार नंबर प्रश्न की सप्रभाविता क्या है। तो बिल्कुल यहाँ पर देखिए जब प्रभावी लक्षण और अप्रभावी लक्षण का प्रभाव समान रूप से संतानों पर दिखाई देता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, सप्रभावी कहते हैं। जैसे कि मानव रक्त समूह यानी कि ये आपका जो है ना ब्लड ग्रुप हो जाएगा ए बी ओ, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या है जो पांच नंबर की अपूर्ण प्रभाविता क्या है। तो बिल्कुल देखिए जब प्रभावी लक्षण का प्रभाव अप्रभावी लक्षण पर पूर्ण रूप से दिखाई नहीं देता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, अपूर्ण प्रभाविता लक्षण कहते हैं। जैसे कि आपका हो जाएगा मिलामिमिस, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर जो है बच्चों छह नंबर की अगुणसूत्री विकार यानी कि क्रोमोसोमिया विकार क्या। तो बिल्कुल देखिए उत्तर होगा कि युग्म बनन के दौरान जो है ना गुणसूत्रों की संख्या घट जाने से जाने से चंबानों में उत्पन्न विकार को हम गुणसूत्री विकार कहा जाता है। जैसे कि टर्नर सिंड्रोम या फिर ये सारा का सारा प्यारे बच्चों देख लो, ठीक है। चलो यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर जो है सात नंबर की बिंदु उत्परिवर्तन यानी कि पॉइंट म्यूटेशन क्या है। तो बिल्कुल देखिए डीएनए के एकल डीएनए के एकल काल पुग्म पुग्म के परिवर्तन परिवर्तन भी उत्परिवर्तन को जन्म देता है, तो इसे हम लोग चिन्ह उत्परिवर्तन कहा जाता है। जैसे होगा रक्त के दो कार्य होते हैं निम्नलिखित, ठीक है। पहला पॉइंट में लिखना है पांवों को भरने में मदद करता है, दूसरा होगा शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है। चलिए क्वेश्चन यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों आठ नंबर प्रश्न आपसे बोला है प्रश्न की निम्नलिखित को परिभाषा दे। देखिए यहाँ पर ना पूछा गया परिभाषा न्यूक्लियोटाइड, उसके बाद है न्यूक्लियोसाइड, उसके बाद हो जाएगा न्यूक्लियोटाइड। तो ये सारा है प्यारे बच्चों, इन सभी का परिभाषा यहाँ पर एक एक करके दे दिया गया प्यारे बच्चों, यहाँ पर देख लो, ठीक है। यहाँ पर देखो न्यूक्लियोटाइड एक अणु पेटोब शुगर, एक अणु फेडो एसिड और एक जो है ना अणु नाइट्रोजिनिस बेस मिलकर बनी आणविक संरचना को जो ना न्यूक्लियोटाइड कहा जाता है। तो उसी प्रकार से यहाँ पर दिया गया न्यू न्यूक्लियोटाइड का, ठीक है। तो ये सारा इस यहाँ तक होगा और दूसरा पॉइंट का यहाँ तक। प्यारे बच्चों बस आपको ना एक एक, एक बार इन सभी प्रश्नों को देख लेना, क्योंकि अब रटना तो है नहीं, इसलिए आप लोग एक बार देख के जाओ ताकि वहाँ पर ना अगर क्वेश्चन ये आ जाता है तो डायरेक्ट आपको लिख देना है। चलिए निम्नलिखित का परिभाषा देना है डीएनए रिफ्रेकेंशन का, उसके बाद दूसरा में लिखना है इसका परिभाषा देना है रिट्रा रिट्रांस क्रिप्शन का, ठीक है। उसके बाद प्यारे बच्चों तीसरा में देना है ट्रांसलेशन का, उसके बाद चौथा में आपका ट्रांस करी पपनान का, ठीक है। तो सारा का सारा यहाँ पर दिया गया प्यारे बच्चों, पहला का यहाँ पर डीएनए का दिया गया, ठीक है ना, डीएनए का यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद देखिए यहाँ पर फटाफट से मैं आपको दिखाते चलूंगा ताकि आप आराम से एग्जाम में जाकर के ना लिख दोगे। ये आपका दूसरा का दिया गया है, उसके बाद प्यारे बच्चों ये तीसरा का दिया गया, चौथा का, सारा एक बार ना बस देख लो थोड़ा थोड़ा, ठीक है। चलो यहाँ पर देखो दस नंबर क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, दस नंबर ये क्वेश्चन रहा, इसका यहाँ पर ना उत्तर दिया गया, तो ये आप लोग एक बार बस देख लो, ठीक है, क्योंकि टाइम ज्यादा हम आपका नहीं लेना चाहते। चलिए यहाँ पर देख लीजिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन क्या है, जेनेटिक कोड के गुणांक या फिर विशेषताओं को लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पर लिख दिया गया प्यारे बच्चों, इसको आप आराम से पढ़ लेना, ठीक है। सारा क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूँ, एक एक बार आप लोग वीडियो को रोक रोक करके देख लो और प्यारे बच्चों मैं आपको Download करने के लिए भी सिखा दूँ। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों डीएनए डीएनए या द्विकुंडलित यानी कि डीएनए की संरचना को लिखना है। तो ये प्यारे बच्चों जो है ना पा, पांच नंबर का क्वेश्चन साइड है, तो इसको लिखना है प्यारे बच्चों, ठीक है। तो ये सारा का सारा यहाँ पर दिया गया प्यारे बच्चों, पॉइंट वाइज आपको लिखना है, तो सारा यहाँ पर देख लो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखो प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन आपका दिया गया है डीएनए की प्रकृति के लिए जो ना आवश्यक किन्हीं दो एंजाइम के नाम लिखे तथा प्रत्येक के किसी कार्य का वर्णन करें। तो ये प्यारे बच्चों आपका रहा उत्तर, इसका आप देख सकते हो, ठीक है। प्यारे बच्चों ये हम इसलिए आपको दिखा रहे हैं ताकि आप लोग एग्जाम में जाओगे ना तो अगर क्वेश्चन यही से आएगा सारा, इतना गारंटी है सौ परसेंट प्यारे बच्चों सारा का सारा क्वेश्चन यही से रहेगा, इसलिए आप एक बार देख के जाओगे ना तभी के टाइम आप जो भी क्वेश्चन देखोगे आपको याद आएगा, एग्जाम आप लिख दोगे, ठीक है। तो ये प्यारे बच्चों देख लेना है, ठीक है। और Download करने के लिए भी सिखाऊंगा, पहले एक बार फटाफट से ना ये देखो चौदह नंबर क्वेश्चन प्यारे बच्चों सारा प्रश्न देखो ये प्रश्न है, इसका उत्तर नीचे प्यारे बच्चों एक एक बार ना आप देखते चलो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर सोलह नंबर प्रश्न को देखो प्यारे बच्चों, ये रहा सोलह नंबर, इसका उत्तर यहाँ पर जो है ना प्यारे बच्चों दे दिया गया, सारे प्रश्नों का उत्तर यहाँ पर दिया गया, तो सारा आप लोगों को देखते चलना है, ठीक है। चलो यहाँ पर देखो प्यारे बच्चों जीवाश्म किसे कहते हैं, तो ये देखो जीवाश्म दिया गया, जीवाश्म किसे कहते हैं, भूगर्भ में मृत भूगर्भ में दबे मृत जीवी के अवशेष या चिन्ह जीवाश्म कहा जाता है। जीवाश्म की आयु लगभग जो ना माइनस चौदह डेल्टा प्राणी द्वारा लगाया जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखो अठारह नंबर क्वेश्चन की विकास या जैव विकास आप क्या समझते हैं, तो जीवों के जो ना कार्मिक विकास की क्रिया को जो है ना जैव विकास कहा जाता है और इन जीवों की कार्मिक रासायनिक विकास होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन देखो उन्नीस नंबर है कि मानव जीन, जीनोम परियोजना क्या है, तो बिल्कुल देखो उन्नीस उन्नीस सौ नब्बे में अमेरिका की एक कंपनी ने एक परियोजना की शुरुआत की की जिसमें जो ना किसी व्यक्ति के एक कोशिका में जो ना उपस्थित जीन संरचना एवं कार्यों का पता लगाना था, जिसे मानव जीनोम परियोजना कहा जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखो प्यारे बच्चों ये आपका जो ना बीस नंबर क्वेश्चन है, इसका उत्तर प्रॉपर यहाँ पर दे दिया गया, ठीक है। चलो फटाफट से आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखो क्वेश्चन ये जो ना आपका इक्कीस नंबर है, इक्कीस का प्रॉपर उत्तर यहाँ पर दिया गया, सारे प्रश्नों को ना देख लेना। चलो यहाँ देखो प्यारे बच्चों यहाँ पर देखो क्या प्रश्न आपसे बोला गया है, नाभिकीय अम्ल प्यारे बच्चों न्यूक्लिक एसिड क्या है? तो बिल्कुल यहाँ पर सारे प्रश्नों का उत्तर दिया गया प्यारे बच्चों। यहाँ पर देखो क्वेश्चन पूछा गया ये और इसका देखो उत्तर, सारे प्रश्नों का ना छोटा छोटा उत्तर है प्यारे बच्चों, बस देख के जाना आपको, ठीक है। बस देख के जाओ और एकदम एग्जाम में सारा प्रश्न आएगा, आप एक एक बार प्रश्न को देख लो, ठीक है। डाउनलोड कैसे करना है सारा हम लोग सिखाएंगे, ठीक है। चलो फटाफट से मैं पहले प्रश्न दिखाऊंगा, इसके बाद ही डाउनलोड करने के लिए आपको सारा सिखाऊंगा, ठीक है। तो फटाफट से आप लोग देख लो ये प्यारे बच्चों सारा का सारा जो ना प्रश्न फटाफट से आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। ये देख लो प्रश्न आपका सत्ताईस नंबर और इसका उत्तर प्रॉपर यहाँ पर दिया गया, ठीक है ना। सारे प्रश्नों को ना देख लेना। चलो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखो आपको आपसे क्या पूछा गया, पैथोजन शब्द से क्या समझते हैं? तो विभिन्न प्रकार के रोगों को जन्म जन्म देने वाले जो ना रसाणुओं की जो ना प्यारे बच्चों पंजोसन पंजोसेन कहा जाता है, ये आपका उत्तर होगा, ठीक है। चलो सारे प्रश्न यहाँ पर देखते चलो प्यारे बच्चों। अब चलो डायरेक्ट ना प्यारे बच्चों ज़्यादा क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूं ये ना लगभग बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, इसलिए कैसे डाउनलोड करना है ये मैं आपको ना फटाफट से सिखाऊंगा, ठीक है। चलो ये सारा क्वेश्चन मैं आपको दिखा प्यारे बच्चों, इसी से ना सारा का सारा क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में आएगा, फुल गारंटी है प्यारे बच्चों। तो बिल्कुल आपके पास टाइम अभी है तो आप इसको ना पढ़ के जाना। देखो प्यारे बच्चों, देखो डीएनए फिंगर प्रिंटिंग क्या है, सारा का सारा यहाँ पर क्वेश्चन है, ये देख सकते हो एक एक क्वेश्चन है सारा का सारा आपके बोर्ड एग्जाम में ना सीधे पूछेगा प्यारे बच्चों। आप यहाँ पर देख लो लैंगिक और अलैंगिक में जनन पूछ जो ना अंतर पूछना था तो लिख जाएगा सारा यहाँ पर ना आपको लिख जाना देख लेना है, ठीक है। एक एक बार प्यारे बच्चों सारा प्रश्न आपको देख के जाना, फाइव मार्क्स वाला ये सारा का सारा क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो प्यारे बच्चों। फाइव मार्क्स का डायग्राम वगैरह बनाना होता है ना, सारा प्रश्न आपको देखा देता है। यहाँ पर देखो मानव वृषण का जो ना अनुप्रस्थ काट वर्णन क्या है, ये सारा का सारा देख सकते हो प्यारे बच्चों, सारा एकदम डायग्राम वगैरह वाला जितना भी प्रश्न है ना सारा इसमें दिया गया, ठीक है। चलो यहाँ पर फटाफट से मैं आपको सारा दिखा देता हूँ, फिर इसको डाउनलोड कैसे करना है ना ये भी मैं आपको सिखाऊंगा, ठीक है। चलो प्यारे बच्चों अब चलते हैं डाउनलोड कैसे करना है हम लोग सीख लेते हैं। सर डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले ना आप अपने फोन में Google या फिर किसी भी क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेंगे। उसके बाद ना आपको यहाँ पर सर्च बार का एक आइकन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। और अभी आप लोग जिस चैनल पर वीडियो देख रहे हो ना, चैनल का नाम प्यारे बच्चों जल्दी से आप लोग एक बार देख लीजिए, चैनल का नाम है Mithun Study Centre, मात्र आपको इतना ही सर्च कर लेना। तो प्यारे बच्चों देख लीजिए, मात्र आपको चैनल का नाम सर्च करना है, जो कि चैनल का नाम है Mithun Study Centre. इसके बाद ना स्क्रॉल डाउन करना है, यानी कि थोड़ा सा ऊपर करना है। जैसे करोगे फर्स्ट में Mithun Study Centre का ऑफिशियल वेबसाइट आपको जो है ना देखने को मिल जाएगा। प्यारे बच्चों मैं आपको जूम करके दिखा दूं तो ये रहा Mithun Study Centre का ऑफिशियल वेबसाइट। इसी पर आपको क्या करना चाहिए, फटाफट से क्लिक कर लेना। जैसे ही क्लिक करेंगे ना तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से पे जो है ना प्यारे बच्चों ओपन हो जाएगा। आप आपको क्या करना है, फटाफट से ना स्क्रॉल डाउन करना और आपको नीचे चलना है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों आप दो जगह से डाउनलोड कर सकते हो। आपको करना क्या है, सबसे पहले ना स्क्रॉल डाउन करना है और आपको Class 12th किस प्रकार यहाँ पर देखिए Class 12th का एक सेशन देखने को मिलेगा। प्यारे बच्चों यहाँ पर देख सकते हो Class 12th का सेशन है और यहाँ पर लिखा मिलेगा एक फरवरी, उसके बाद biology class twelfth viral paper A to Z answer key. तो प्यारे बच्चों आपको देख लेना है यहाँ पर ना और भी अपडेट किया जाएगा तो आ सकता है दो फरवरी का जो मैट वगैरह होगा, तो ये आपको देखना है एक February Biology जो है ना नीचे आएगा, तो यहाँ पर आपको देख लेना है इसी सेशन में, ठीक है। तो इस पर आपको क्या करना है प्यारे बच्चों क्लिक करना है। चलिए फटाफट से हम लोग डाउनलोड करने के लिए क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से देखिए प्यारे बच्चों इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ मिल जाएगा जीव विज्ञान का ए टू जेड आंसर की और सौ परसेंट ओरिजिनल, ठीक है। और Class 12th का प्यारे बच्चों तो जल्दी से आपको क्या करना है, आंसर डाउनलोड करना है। कैसे डाउनलोड करेंगे, फटाफट से स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे आएंगे, ठीक है प्यारे बच्चों। यहाँ पर आएंगे ना तो यहाँ पर देखिए Biology का अभी आंसर नहीं डाला प्यारे बच्चों, मैं ना कुछ देर में आंसर यहाँ पर अपडेट कर दूंगा। तो सारे प्रश्नों का उत्तर आपको डाउनलोड कर लेना प्यारे बच्चों। और आपको कैसे पता चलेगा कि मेरा सेट कौन सा है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों सेट जो है ना यहाँ पर कोई भी रह सकता है, उसके लिए मैं आपको बता दूं क्या होगा, यहाँ पर सेट भी लिख दिया जाएगा, जो भी सेट का आंसर डाला जाएगा यहाँ पर लिख दिया जाएगा।
साथ में ना नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे प्यारे बच्चों यहाँ पर सत्तर क्वेश्चन का मिल जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे प्यारे बच्चों इस बीच में देख सकते हो यहाँ पर जो गैप है ना, यहाँ पर आपको ना एक पेज पे लिख करके सारे प्रश्नों का ऑप्शन लिख कर डाला जाएगा। तो ऑप्शन आप यहाँ से देख करके लिख के जाओगे एग्जाम में लिख देना, ठीक है। तो कोई भी दिक्कत नहीं होगा और आपका सेट यहाँ पर जो भी डाला जाएगा मिल जाएगा सेट, तो सेट भी आपको लिख लेना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करोगे थोड़ा सा तो यहाँ पर देखिए सब यहाँ पर प्यारे बच्चों हमारे ना व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह का लिंक भी दिया गया और सब्जेक्टिव का आंसर की, ठीक है। तो देखो सब्जेक्टिव आंसर की Download करने के लिए इस पर क्लिक करके आप लोग Download कर सकते हो, ठीक है, यहाँ से भी कर सकते हो। साथ में ना प्यारे बच्चों यहाँ पर व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है और साथ में टेलीग्राम का और व्हाट्सएप चैनल का, तो सभी को ना जल्दी से क्लिक करके आपको क्या करना है प्यारे बच्चों Download कर लेना, ताकि आप लोग ना आराम से क्या करोगे प्यारे बच्चों एग्जाम में जाने से पहले जो भी आपका पेपर वगैरह आउट होगा सारा का सारा यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद प्यारे बच्चों जो भी कल, कल अभी क्वेश्चन करवाया ना सारे क्वेश्चन का उत्तर यहाँ पर प्यारे बच्चों सारा का सारा क्वेश्चन उत्तर यहाँ पर दिया गया है, तो सभी प्रश्न को यहाँ से आकर के आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे फिर चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में प्यारे बच्चों, जो भी एग्जाम है एग्जाम का जो भी एग्जाम का क्वेश्चन चाहिए उसके लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप साथियों को बाय बाय।